सच सच बताना, होली का इंतज़ार होली के पकवानों के लिए कौन-कौन करता है? भाई मुझे तो होली का इंतज़ार सिर्फ और सिर्फ गुजिया के लिए होता है। आपको किसका इंतज़ार है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। पर ज़रा ठहरिए, आज हम गुजिया बनाना नहीं बल्कि नमकीन बनाना सीखेंगे, क्योंकि होली पर मीठे के साथ साथ नमकीन का ज़्यादा स्वाद लिया जाता है। तो फ्रेंड्स, City Kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम एक नहीं, दो नहीं, पूरे तीन तरह के ऐसे स्नैक्स बनाएंगे जो घर में हर कोई बड़ी ही आसानी से बना सकता है। अगर आपके घर में है आलू तो आप इस स्नैक को बिना कोई टेंशन के बना सकते हैं। करना क्या है, सबसे पहले आपने कुछ आलू उबाल लेने हैं और उबाल कर मैशर से बहुत महीन मैश कर लेना है। अब इसमें आपने आधा कटोरी चावल का आटा डाल देना है और साथ में कुछ मसाले, तो नमक डालें स्वाद के अनुसार, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डाल दीजिए, थोड़ा सा चाट मसाला या काली मिर्च का पाउडर डाल दीजिए। और ये देखिए, इसको बहुत ही करारा सा क्रिस्पी बनाने के लिए हम इसमें थोड़ा सा खाना बनाने वाला तेल भी ऐड करेंगे और हरा धनिया डाल देंगे। अब इस सारी चीज़ों को हमने बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है, इसका बिल्कुल एक आटा तैयार कर लेना है। अब घर में हमारे जब कपड़े आते हैं तो बहुत सारी नई पॉलीथीन उसमें होती है, उसे साफ़ करें और एक पॉलीथीन के अंदर इस आटे को आपने रख देना है। साथ में आपने इसको अब बेलन से बेल लेना है। थिकनेस इतनी रखनी है लगभग आधा सेंटीमीटर, न ज़्यादा मोटा रहे और ना ही बहुत पतला हो जाए। इस तरह से आपने बेल कर एक इसकी शीट तैयार कर लेनी है। ये देखिए कितना आसान काम है ना, बहुत आसानी से हो जाएगा। जब आप इसे बेल के तैयार कर लें तब आप ऊपर की शीट को इस तरह उतार दीजिए। ये देखें हमारी शीट जब ये निकल जाएगी तब अब हम इसे मन चाहे आकार में काट लेंगे, गोल, चौकोर, ट्रायंगल, जैसी चाहे शेप दें। भाई मैं आज इसको फ़िलहाल हाफ मून शेप या कहें तो काजू की शेप देने जा रही हूँ। देखने में बड़ी सुंदर लगती है और सबको बहुत पसंद आती है। इसके लिए आप कुकी कटर का इस्तेमाल कर सकती हैं या घर में फ्रिज में पानी की बोतल होती है उसका ढक्कन लें, उससे भी आप बहुत आसानी से काट सकते हैं। और ये देखिए कितनी सारी हमारी काजू वाली शेप तैयार हो चुकी है। तो दोस्तों होली का मज़ा लेने के लिए तैयार हो जाएं। कढ़ाई में तेल गरम करें और गरम-गरम तेल में इस टेस्टी से हाफ मून शेप की स्नैक को फ्राई कर लें। तेल गरम हो और मीडियम फ्लेम में आपने इसको फ्राई करना है। बहुत ही क्रिस्पी करारा सा सुनहरा लुक आने तक बहुत ही मज़ेदार सा स्नैक आपका हो जाएगा तैयार। और देखिए जब आप इसको तल रहे हैं तब तक एक काम कर लेना भाई, चैनल पर अगर नए हैं और चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अगर आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। और ये देखिए जनाब, बातों ही बातों में हमारा सबसे पहला स्नैक तो बनकर हो गया है तैयार। चलें हम इसको निकालते हैं और मैं दिखाती हूँ कितना क्रिस्पी बना है। साउंड सुने आप इसका।
वाह, मज़ा आ गया ना सुन के, खा के और भी ज़्यादा मज़ा आएगा। ज़रूर ट्राई करना इस होली पर, इसको बनाना और मुझे कमेंट करके बताना कैसा लगा। आइए फटाफट से एक दूसरी रेसिपी तैयार करते हैं, दूसरे शेप में, दूसरे फ्लेवर में। ये भी हम आलू से बनाएंगे। भाई आलू सबके घरों में होता है ना, तो खर्चा काहे को करना, सस्ते में काम हो जाएगा। तो इसके लिए भी हमने फटाफट से कुछ आलू उबाल लिए हैं और यहाँ पे वापस से आलू उबाल कर हम इसको भी मैशर से मैश कर लेंगे। इसको भी हमने खूब महीन कर लेना है इस तरह से, आप देख सकते हैं। और जब आपके ये आलू महीन मैश हो जाएं तब आपने वापस से इसमें अपनी पसंद के कुछ मसाले मिला देने। और इस नमकीन की खास बात यह है कि फ्रेंड्स, अगर आप इसे बना लें और खूब अच्छे से ठंडा करके आप इसे डब्बे में भर के रख दें तो आराम से हफ्ते दस दिन तक इसका मज़ा ले सकते हैं। भाई बच्चों को तो बहुत पसंद आता है। इस बार हम आलू के अंदर थोड़ा कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे और थोड़ा काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे और इससे क्या होगा, नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। अब हम इसे बहुत ही क्रिस्पी बनाने के लिए दो चम्मच या एक चम्मच तेल इसके अंदर डाल दें, इससे बहुत ही क्रिस्पी और करारा सा बनता है। अब सारी चीज़ों को मिक्स कर लें। भाई यहाँ मैं बता दूँ, आप मसाले अपनी पसंद से डालें, किसी को तीखा पसंद है, किसी को फीका पसंद है, कोई पेरी पेरी मसाला ले सकता है, कोई चाट मसाला ले सकता है। धनिया डालना या ना डालना वो भी ऑप्शनल है, डाल दें तो अच्छा लगता है, मज़ेदार लगता है, नहीं डालें तो कोई बात नहीं है भाई, मर्ज़ी आपकी। अब सारी चीज़ों को आपने बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है, एकदम बहुत बढ़िया सा आपने वापस से पहले के जैसे ही आटा तैयार कर लेना है। और हाँ फ्रेंड्स, कई लोग पूछते हैं कॉर्नफ्लोर, कॉर्नफ्लोर अगर ना मिले तो आप चावल का आटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसको कलरफुल बनाने के लिए या तो इसमें कश्मीरी लाल मिर्च डाल दें एक चम्मच, या एक चम्मच हल्दी पाउडर डाल दें। तो बिना कलर के बनाना है तो ऐसा ही रहने दें, मर्ज़ी आपकी है। और ये देखिए, ये हमारा डो हो गया है तैयार। अब इसके लिए हम क्या करेंगे, हमारे घर में जो पॉलीथीन होती है एक साफ़ सुथरी सी, उसका एक कोन बना लेंगे और उस कोन के अंदर इसे फिल करेंगे। फिल करने के बाद आपने इस तरह से लंबे लंबे से रोल बना लेने हैं। ये देख सकते हैं आप, है ना, बहुत बढ़िया, एकदम फ्रेंच फ्राइज़ से भी कहीं ज़्यादा टेस्टी बन जाएगा। फ्रेंच फ्राइज़ में क्या होता है, आप सिर्फ आलू बना रहे हैं, इसमें आलू भी है और बहुत सारे मसाले हैं। तो इस तरह से आप इसकी शेप तैयार कर लें, जितने भी बड़े रोल आपको तैयार करने हैं। और इसके बाद आपने कढ़ाई में तेल गरम करना है और गरम तेल में फ्राई कर देना है इसको। ये देखिए कितना आसान सा तरीका है। अब चलें फटाफट से इसको कढ़ाई में डालते हैं। ये देखिए इस तरह से आप तेल गरम करें और इसको डालते जाएं तो एकदम मज़ेदार सी फिंगर चिप्स आपकी तैयार हो जाएगी, जो सबको खाने में बहुत पसंद आती। भाई होली पर अभी बहुत सारी छुट्टियां एक साथ आ गई हैं, फ्राइडे, सैटरडे, संडे, मंडे, तीन चार छुट्टियां हैं और घर में बच्चों का हुड़दंग होने वाला है।
सारा दिन उन्हें खाने के लिए कुछ ना कुछ चाहिए। पूरा दिन आपसे पैसे मांगते रहेंगे तो पैसे क्यों बर्बाद करना। एक बार स्नैक बना के रख लें और जब भी बच्चों का खाने का मन करे बस उनको ये स्नैक दे दें। एक तो घर में बने हुए स्नैक जो हैं फ़ायदेमंद होते हैं, क्योंकि हम इसमें कोई प्रिजर्वेटिव नहीं डाल रहे हैं, कोई हार्मफुल केमिकल्स नहीं डाल रहे हैं, है ना मज़ेदार। तो घर में स्नैक बनाएं और बच्चों को खिलाएं, उनको ज़रूर ज़रूर पसंद आएंगे। और आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करते जाएं। और ये देखिए इस तरीके से आपने इस वाले स्नैक को भी तल कर तैयार कर लेना है। बहुत ही क्रिस्पी करारा सा एकदम सुनहरा होने तक देख सकते हैं आप कितना प्यारा कलर आ गया। बहुत बढ़िया से आपके finger chips, finger, French fries आपकी तैयार हो चुकी हैं। पोटैटो रोल्स कह लें, जो भी कह लें, पोटैटो स्टिक्स कहना चाहें, नाम अपनी मर्ज़ी से रख देना, बस बना के ज़रूर देखना। ये देखिए बहुत ही क्रंची सा है। अब चाहे तो चटनी से खाएं, चाहे तो सॉस से खाएं, जैसे मर्जी खाएं, बना के ज़रूर ट्राई करें। तो फटाफट से हम अब तीसरा स्नैक तैयार करते हैं। ये भी हम आलू से बनाएंगे। इस बार हम आलू को क्या करेंगे, डायरेक्ट नहीं उबालेंगे। यहाँ पर हम आलू को पहले छील लेते हैं। छील कर इसको हम थोड़ा मोटे-मोटे टुकड़ों में काट लेंगे कुछ इस तरह से। ये देखिए, आप चाहें तो वैसे भी उबाल सकते हैं, लेकिन बहुत बहुत ज़्यादा महीन अगर करना हो तो आप ऐसे कर लें, जल्दी भी हो जाता है। और ये देखिए आलू हमने धो के अच्छे से बस उबाल लेने हैं लगभग 10 मिनट के लिए। 10 मिनट के बाद इसको हम ना छन्नी में निकाल देना है और वापस से इसको अच्छे से मैश कर लेना है, ज़रा सा भी लम्स ना रहे। आप मैशर से करें, कद्दूकस कर लें या कांटे से, जैसे मर्ज़ी। अब अपनी पसंद के वापस से कुछ मसाले डालें तो एक नया अलग फ्लेवर करेंगे। इस बार हम काली मिर्च का पाउडर डालेंगे, साथ में नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ फ़िलहाल कसूरी मेथी, तो एक अच्छा सा फ्लेवर आता है। या आप मिंट का फ्लेवर लाना है तो मिंट पाउडर डाल दें। और यहाँ पर हम डाल देंगे 2-3 चम्मच चावल का आटा और थोड़ा सा अगर कॉर्नफ्लोर है तो वो भी डाल दें, क्रिस्पी आता है। अगर नहीं है तो अवॉइड कर सकते हैं। अब इसके अंदर आपने 2 चम्मच खाना पकाने वाला तेल डाल देना है। सारी चीज़ों को अच्छे से हमने हाथ से मिक्स कर लेना। ये देखें बहुत ही आसान तरीका है भाई, आप एक डो में भी कई तरह के स्नैक तैयार कर सकते हैं। मैंने तो 3 डो इसलिए लगाए क्योंकि मैंने 3 अलग-अलग फ्लेवर में 3 अलग-अलग डिज़ाइन के बनाए हैं। ये देखिए हमारा फिर से आटा तैयार हो गया है। अब आपने फिर से एक पॉलीथीन में इसको डाल देना है और वापस से इस पॉलीथीन को ग्रीस करके हमने इसे बेल लेना है। इससे क्या होता है, हाथ चिपकते नहीं हैं और बहुत आराम से आप किसी भी शेप में तैयार कर सकते हैं स्नैक को। और ये देखिए हमने इसको बेल लिया, वापस से बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखेंगे, ना ही बहुत बारीक रखेंगे। और ऊपर की ये शीट उतार देंगे जब एक बार बेल के तैयार हो जाए।
अब आपने फिर से इसे अपनी मनचाही शेप में कट कर लेना है। तो आइए कोई डिफरेंट सी शेप देते हैं। चलिए इस बार हम कुछ ट्रायंगल से बना लेते हैं या सैंडविच शेप जिसे कह सकते हैं, छोटे-छोटे सैंडविच टाइप की छोटे-छोटे ट्रायंगल बना लेते हैं। आप राउंड शेप देना चाहें या चौकोर या लंबी वाली पट्टियाँ या रिबन, भाई जो मर्ज़ी शेप दे दें, अपना आपका जो है ना टेबल भर जाएगी, इतने तरह की शेप आप बना सकते हैं। तो फ़िलहाल मैं सिंपल सी वही शेप्स बता रही हूँ जो हर कोई बना सकता है। देखिए चाकू से इसको हमने इस तरह से चौकोर चौकोर काट लिया है और इन चौकोर को वापस से एक बीच में सेंटर में कट लगा के ट्रायंगल शेप दे देते हैं। बहुत ही बढ़िया लगता है खाने में, मज़ेदार। अगर आप इसमें मिंट पाउडर डाल रहे हैं तो एकदम मस्त टेस्ट आने वाला है, सच बता रही हूँ। आप टमाटो पाउडर डालें, अलग-अलग फ्लेवर में बना सकते हैं। और ये देखिए जब ये सारी आपके बन के तैयार हो जाएं तब आपने इसे प्लेट में निकाल लेना है और कढ़ाई में तेल गरम कर देना है। गरम-गरम तेल में आपने इसको फ्राई कर लेना है। और कई लोग कहेंगे कि बहुत ऑयली हो जाता है, भाई ये बहुत ऑयली नहीं होता, टेंशन ना लें, इसके अंदर तेल बिल्कुल नहीं भरता है। और वैसे भी त्यौहार का मतलब तो समझते हैं ना, ऑयली खाना जब तक ना हो इंडियंस का तो त्यौहार ही नहीं होता। समोसे, कचौड़ी, हलवा पूरी सभी तो तेल में तला जाता है। चलिए फिर इसे भी तल लेते हैं। तेल गरम किया और मीडियम फ्लेम में हमने इसको फ्राई कर देना है, बहुत ही क्रिस्पी करारा होने तक। इसको जब ये ऊपर की लेयर थोड़ी सिक जाए तभी आप चलाएं, वरना टूट सकते हैं। और ये देखिए कितनी आसानी से अब हमने इसको पलटते जाना है, उलटते पुलटते हुए बहुत ही बढ़िया सुनहरा होने तक तल लेना है। भाई होली पर अगर चार चांद लगाने हैं तो आप ये मेरे हिसाब से इस तरह की ये पकवान ज़रूर ट्राई करना। कई लोग जो है गुजिया खाना पसंद नहीं करते, उन्हें मीठा पसंद नहीं होता, सिर्फ और सिर्फ नमकीन होता है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें और टेंशन ना लें, मैं गुजिया भी सिखाऊंगी। कल गुजिया की रेसिपी चैनल पर आने वाली है, वो देखना बिल्कुल नहीं भूलें। तो ये देखिए ये वाला भी हमारा पोटैटो ट्रायंगल्स हो गया है तैयार और बहुत ही क्रिस्पी करारा सा स्नैक है। आइए इसको सर्व कर लेते हैं। अब इसे सॉस से खाएं या चटनी से, जैसे चाहें वैसे खाएं। वीडियो को पसंद ज़रूर करते जाएं। आज की वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं कल नई वीडियो।